हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के Chemistry के महत्वपूर्ण Subjective क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप बस सीधा से अंत तक जो बने रहिएगा, क्योंकि यह जो सेशन है बहुत ही महत्वपूर्ण आज की होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और आज का फर्स्ट नंबर प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ गया है कि आदर्श और अनादर्श घोल क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग आदर्श घोल को जानेंगे, उसके बाद हम लोग अनादर्श घोल को जानेंगे। तो आदर्श घोल में क्या होता है कि वह ऐसा घोल या विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन करता है तो उसे ही आदर्श घोल कहते हैं। आपको एक बार में भी ये प्रश्न उत्तर याद हो गया होगा कि वैसा घोल जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन करता है तो उसे ही आदर्श घोल कहते हैं दोस्तों। और इसके विपरीत को ही अनादर्श घोल कहेंगे। यानी कहने का अर्थ है दोस्तों कि वैसा विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों के पालन नहीं करता है तो उसे ही अनादर्श घोल कहते हैं। और अधिकांश जो घोल होते हैं यानी कि विलयन होते हैं वह अनादर्श घोल ही होते हैं, याद रखिएगा। तो आपको एक बार भी याद हो गया होगा कि आदर्श घोल वैसा घोल जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन करता है तो उसे ही आदर्श घोल कहेंगे। और अनादर्श में क्या हो जाएगा कि वैसा घोल जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन नहीं करता है तो उसे ही हम लोग अनादर्श घोल के नाम से जानते हैं। और जो अनादर्श घोल होता है, अधिकांशतः अधिकांश जो घोल होता है वह अनादर्श घोल ही होता है, याद रखिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि समपरासरी घोल से आप क्या समझते हैं या समपरासरी घोल किसे कहते हैं। तो ये भी प्रश्न बहुत ही आसानी से लिखा गया है ताकि आपको एक बार में भी याद हो जाए। ये सही प्रश्नोत्तर आपको दो नंबर में पूछे जाएंगे दोस्तों, याद रखिएगा। तो ऐसा घोल जिसका परासरण दाब समान ताप पर समान हो तो समपरासरणी घोल कहलाता है। यानी कहने का अर्थ है दोस्तों कि मान लीजिए कि इसे जब गर्म किया जाता है, मान लीजिए 80 डिग्री सेल्सियस पर इसे जब गर, गर्म करते हैं तो समान ताप पर समान दाब पर समान ही ताप वो वो अपना प्रदर्शित करता है, तो उसे ही समपरासरणी घोल कहते हैं। एक बार और इसे रिकॉल करने का प्रयास करेंगे कि ऐसा घोल जिसका परासरण दाब समान ताप पर समान हो परासरी समपरासरी घोल कहते हैं, याद रखिएगा। और ये प्रश्न जो है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम ऑफ व्यू से। तो ये प्रश्न क्या कहता है कि समांगी उत्प्रेरण एवं विषमांगी उत्प्रेरण के उदाहरण दे। तो इसमें क्या होता है समांगी उत्प्रेरण में कि जब अभिकारक प्रतिफल तथा उत्प्रेरक सभी एक ही अवस्था में होता है तो उसे ही समांगी उत्प्रेरण कहते हैं। यानी कहने का अर्थ है कि मान लीजिए कि आपका ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव है और आपके परिवार का भी ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है, मान लीजिए आपका जिससे शादी होता है उसका भी ए पॉजिटिव है, तो उसी को ही हम लोग समांगी उत्प्रेरण कहते हैं। कहने का अर्थ है दोस्तों आपको किसी तरह से आपको याद होना चाहिए, ठीक। तो वहीं यहाँ पे है कि जब अभिकारक, प्रतिफल तथा उत्प्रेरक सभी एक ही अवस्था में होता है तो उसे ही समांगी उत्प्रेरण कहते हैं। यानी कि जो सल्फर है यहाँ पे ये भी गैस में है और O2 यानी कि ऑक्सीजन ये भी गैस है और NO जो है ये भी गैस के रूप में है और इससे जो प्रतिफल बनेगा तो ये भी आपको SO2 sulphur dioxide ये भी गैस के रूप में ही यहाँ पे है दोस्तों। तो ये समांगी उत्प्रेरण का उदाहरण हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। अब विषमांगी उत्प्रेरण में क्या होता है, ये तो जब आप समांगी उत्प्रेरण जान ही गए हैं तो विषमांगी उत्प्रेरण को भी अच्छे से समझ जाएंगे। इसमें क्या होता है कि मान लीजिए कि कोई गैस गैस रहेगा तो उसमें सॉलिड रहेगा दोस्तों, यानी कि ये कभी भी तीनों समान नहीं हो सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जब अभिकारक, प्रतिफल तथा उत्प्रेरक सभी एक ही अवस्था में न हो तो उसे ही विषमांगी उत्प्रेरण कहते हैं। यानी कि ये तो ये ये N to और एस टू ये सभी ये दो, जो दो है ये तो गैस अवस्था में है, लेकिन जो लोहा है एफ ई ये सॉलिड अवस्था में सॉलिड अवस्था में है और एन एच थ्री जो है अमोनिया ये गैस अवस्था में। तो यहाँ पे सॉलिड आ गया है, ठोस आ गया है और यहाँ पे गैस आ गया है। तो ये तो कभी होगा नहीं समांगी विषम उत्प्रेरण, लेकिन ये विषमांगी उत्प्रेरण होते हैं, याद रखिएगा। इसके यहाँ पे प्रश्न पूछा गया था कि उदाहरण दे, अगर आप उदाहरण से भी आप समझाना चाहते हैं तो आप समझा सकते हैं। अगर ये अगर आप नहीं लिखना चाहते हैं तो नहीं भी लिख सकते हैं, उदाहरण आपको मालूम होना चाहिए। उदाहरण भी लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा दोस्तों। उम्मीद करते हैं ये दोनों आपको समझ में आया होगा, समांगी उत्प्रेरण और विषमांगी उत्प्रेरण। जो तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को भी अच्छे से देख लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि एनिलीन दुर्बल भस्म है, व्याख्या करें। तो एनिलीन दुर्बल भस्म है क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन युग्म नाइट्रोजन परमाणु पर उपस्थित होता है, इसलिए यह आसानी पूर्वक अपना इलेक्ट्रॉन युग्म त्याग कर देता है। यानी कहने का अर्थ है इस प्रकार से जब एनिलीन एन एच टू जुड़ा रहता है तो यह जो होता है इस प्रकार से होता है एनिलीन, और यहाँ पे एन एच टू जुड़ा रहता है, लेकिन यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन युग्म में उपस्थित रहता है, ठीक। तो यह जो आसानी पूर्वक यह अपना इलेक्ट्रॉन जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है यह आसानी पूर्वक यह अपना इलेक्ट्रॉन त्याग देता है, जिसे ये दुर्बल भस्म के नाम से भी जाना जाता है कि एनिलीन दुर्बल भस्म है क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन युग्म नाइट्रोजन परमाणु पर उपस्थित होता है, इसलिए यह आसानी पूर्वक अपना इलेक्ट्रॉन युग्म त्याग कर देता है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप डाउट क्लियर कर लीजिएगा कमेंट के माध्यम से, हम आपके डाउट को पूर्णतः हल करने का प्रयास करेंगे। कि निम्नलिखित की संरचना सूत्र एवं आईयूपीएसी नाम लिखें। तो दिया गया था प्रश्न में कि लैक्टिक अम्ल का संरचना सूत्र यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक। और इसका जो आईयूपीएसी नाम जो होता है ट्रू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक एसिड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लोग संरचना सूत्र को अच्छे से याद कर लीजिएगा दोस्तों, और इसका आईयूपीएसी नाम तो आपको ज़रूर ही लिखना ही होगा दोस्तों, क्योंकि संरचना सूत्र और आईयूपीएसी नाम पूछा गया है। और दूसरा का था कि टॉर्ट्रिक अम्ल यानी कि टॉर्ट्रिक एसिड, तो इसका संरचना सूत्र ऐसे बनेगा दोस्तों, आप लोग देख लीजिए, स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। और इसका जो आईयूपीएसी नाम होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और दो पर जुड़ा है तो two comma three di hydroxy butane dioic acid, तो यानी कि ओइक एसिड ऐसे है कि यह दोनों जगह आपको दिखाई देगा, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड यहाँ पे जुड़ा गया है, जुड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो आप डाई डाइओइक एसिड आप लिख सकते हैं दोस्तों, ठीक। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न था कि डीएनए के पूर्ण जल अपघटन से प्राप्त यौगिकों के नाम लिखें। तो डी डीएनए के पूर्ण जल अपघटन से प्राप्त यौगिकों का नाम पेंटोज शर्करा, फास्फोरिक अम्ल तथा नाइट्रोजन युग्म विषम चक्रीय यौगिक भस्म प्राप्त होता है। आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि डीएनए के पूर्ण जल अपघटन से प्राप्त यौगिक का जो नाम है पेंटोज शर्करा, फास्फोरिक अम्ल तथा नाइट्रोजन युक्त विषम चक्रीय यौगिक भस्म प्राप्त होता है। अगर आप दो भी लिखते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा दो में दो दोस्तों, ठीक। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को भी देख लेते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे कि एल्कोहल का क्वथनांक संगत एल्केन की अपेक्षा अधिक होता है, क्यों?
तो यहाँ पे हम लोग इसका आंसर जानने का प्रयास करेंगे कि अल्कोहल का क्वथनांक संगत एल्केन की अपेक्षा अधिक इसलिए होता है क्योंकि एल्केन में केवल एक कार्बन और हाइड्रोजन की संख्या उपस्थित होती है जो कि कमज़ोर बंध से बंधित होती है। नहीं, कहने का अर्थ है दोस्तों, जब आप एल, एल्केन पढ़े होंगे तो हेलो एल्केन, तो यहाँ पे सी एच थ्री मान लीजिए कि यहाँ पे सी एल है, ठीक, और यहाँ पे है सी एच थ्री और सी एच टू और यहाँ पे ओ एच है। हम लोग जानते हैं कि जो ओ एच होता है यह पूर्णतः बांधा होता है, यानी कि मजबूती तरह से बांधा होता है, और सी एल जो होता है यह मजबूती तरह से नहीं बना बांधा रहता है और ये जो टूट जाता है, ठीक। हाइड्रोजन के साथ यह, यह एच सी एल बाहर निकल जाता है, याद रखेगा। तो हम कह सकते हैं कि अल्कोहल का क्वथनांक संगत एल्केन की अपेक्षा अधिक होता है। तो अल्कोहल का क्वथनांक संगत एल्केन की अपेक्षा अधिक इसलिए होता है क्योंकि एल्कोन, एल्केन में केवल कार्बन और हाइड्रोजन की संख्या उपस्थित रहता है, जो, जो कमजोर बंध से बंधित होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे कि नेटवर्क ठोस किसे कहते हैं। काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों, ये क्वेश्चन 2022 में पूछा गया है दोस्तों कि नेटवर्क ठोस किसे कहते हैं। तो एक उदाहरण दें तो वैसा ठोस जिनमें समान प्रकार के परमाणु तथा भिन्न प्रकार के परमाणु आपस में जुड़कर सहसंयोजक नेटवर्क बनाते हैं तो उसे ही नेटवर्क ठोस कहते हैं। और इसका जो महत्वपूर्ण उदाहरण हो जाएगा वह हीरा हो जाएगा। चलिए हम लोग हीरा का हम लोग इतिहास भूगोल जान लेते हैं कि हीरा जो होता है इसका जो अपवर्तनांक होता है चा दो दशमलव चार दो होता है और क्रांतिक कोण जो होता है इकतालीस डिग्री होता है, याद रखिएगा। और ये प्रश्न में भी आपको डाउट नहीं होगा कि वैसा ठोस जिनमें समान प्रकार के परमाणु तथा भिन्न प्रकार के परमाणु आपस में जुड़कर सहसंयोजक नेटवर्क बनाते हैं, यानी कि सहसंयोजक बंध बनाते हैं, तो उसे ही नेटवर्क ठोस कहते हैं, ठीक। और यहाँ पे आप देखेंगे कि ओजोन का विरंजक गुण को बताएं। तो सबसे पहले ओजोन का जो सूत्र होता है वह ओ थ्री होता है, यानी कि ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक है जो ऑक्सीकृत होकर नवजात ऑक्सीजन, जो इस तरह से नवजात ऑक्सीजन को दर्शाया जाता है, जो कि नवजात ऑक्सीजन उत्पन्न करता है तथा विरंजक चूर्ण सॉरी विरंजक क्रिया संपन्न होती है। इतना भी लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। और आप इसका समीकरण भी लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो ये ओ थ्री है और ओ टू टूट गया है, ठीक, और ये नवजात ऑक्सीजन यहाँ पे दिखाया गया है। और ओ जो है यहाँ पे जो आप ओ देख रहे हैं और ओ प्लस ये रंगीन पदार्थ जो होगा तो ये रंगहीन पदार्थ के रूप में निकल जाता है। याद रखिएगा कि ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक है जो ऑक्सीकृत होकर नवजात ऑक्सीजन उत्पन्न करता है तथा विरंजक क्रिया संपन्न भी हो जाती है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे आ गया है कि कार्बिल एमीन अभिक्रिया क्या है। जो आप यहाँ पे अभिक्रिया से रिलेटेड आप क्वेश्चन देख रहे होंगे, एक वीडियो में आपको महत्वपूर्ण 10 से 12 बताया जाएगा, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो अगर आप वीडियो देख लेते हैं तो एक भी अभिक्रिया से आपसे क्वेश्चन नहीं छूट सकता है। तो कार्बिल एमीन में क्या होता है कि प्राथमिक एमीन को अल्कोहलिक के ओ एच माध्यम में क्लोरोफॉर्म के साथ गर्म करने पर दुर्गंध युक्त आइसोसाइनाइड यानी कि कार्बिल एमीन का निर्माण होता है, जिसे ही कार्बिल एमीन अभिक्रिया कहते हैं। आपको एक बार में भी समझने का प्रयास करेंगे कि प्राथमिक एमीन को अल्कोहलिक के ओ एच माध्यम में क्लोरोफॉर्म के साथ गर्म करने पर दुर्गंध युक्त आइसोसाइनाइड का निर्माण होता है, जिसे ही कार्बिल एमीन कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम इसका, इसके समीकरण को देख लेते हैं कि C S three C H two N H two ये प्राथमिक एमीन है और C C H C L three ये जो है क्लोरोफॉर्म है, जो कि हमको ज्ञात, ए, गुजारना किससे है तो अल्कोहलिक के ओ एच माध्यम है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो सी है, ये सी और ये यहाँ पे प्रतिक्रिया कर लेगा, ठीक, और ये एच एच है, ये एच टू में बदल जाएगा कि ओ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एच टू में बदल जाएगा और ये के सी एल के रूप में आपसे हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये समीकरण। तो दोस्तों यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिएगा कि मान लीजिए ये समीकरण भी आप लिख देते हैं बोर्ड एग्जाम में, समीकरण लिखते हैं तो भी आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा दोस्तों। अगर आप हिंदी नहीं लिखना चाहते हैं तो नहीं भी लिख सकते हैं, और आप हिंदी भी लिख, लिख देते हैं और समीकरण भी लिख देते हैं तो आपको एक भी अंक नहीं काटा जाएगा। समीकरण भी लिख देते हैं तो आपको दो में दो अंक मिल जाएगा दोस्तों। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अभी तो ये सभी क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं, जब हम समझा कर बताएंगे तो आपको पूर्णतः समझ में आ जाएगा दोस्तों। जब हम वीडियो 10 से 12 क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जब लाएंगे अभिक्रिया से रिलेटेड तो आपको पूर्णतः समझ में आ गया, आ जाएगा। मान लीजिए इसमें आपको नहीं भी आया होगा तो उसमें आपको आ जाएगा दोस्तों। वेट कीजिए, हम इस पर वीडियो निकालने वाले हैं बहुत ही जल्द। फ्रेंकल दोष क्या है, उदाहरण दें तो आयनिक क्रिस्टलीय ठोस में पाए जाने वाले अंतर्काशी दोष को ही फ्रेंकल दोष कहते हैं और इस दोष के कारण ठोस का घनत्व जो है अपरिवर्तित रहता है। यानी कि फ्रेंकल दोष कहने का अर्थ है कि इस, ये जो दोष जो होता है, मान लीजिए कि इसका भार 100 किलो है तो ये दोष के आने के बाद भी इसका भार ही 100 किलो होगा, यानी कि गर्म करो या ठंडा करो इसका भार 100 के 100 ही किलो रहेगा, याद रहे। तो ए जी बी आर इसका उदाहरण हो जाएगा और A G C L, A G I किसी भी उदाहरण को आप लिख सकते हैं, बोर्ड एग्जाम में ये प्रश्न आता है, या ई टी सी हो जाएगा। ठीक, तो आयनिक क्रिस्टलीय ठोस में पाए जाने वाले अंतर्काशी दोष को ही फ्रेंकल दोष कहते हैं और इस दोष के कारण ठोस का घनत्व अपरिवर्तित रहता है, यानी कि बदलता नहीं है। और यहाँ पूछा गया था, यहाँ पे आपको थोड़ा सा धुंधला दिखाई देगा, लेकिन कोई बात नहीं है, हम आपको बता देंगे कि दो बाइडेंट लिगेंड का उदाहरण दें, तो एथिलीन डाइएमीन और ऑक्जिलेट, ये इतना भी लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। या आप समीकरण भी लिखना चाहते हैं कि ये इसका समीकरण है और ये इसका समीकरण है, और ऑक्जिलेट का जो सूत्र होता है ये सी टू ओ फोर और टू माइनस हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो चुका है दोस्तों, इतना लिख देते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे, अगर आप दोस्तों चैनल पर नए जुड़े हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर जितने भी वीडियो आएगा वो बोर्ड के एग्जाम ऑफ व्यू से ही आएगा दोस्तों, जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण हो दो-, दोस्तों, इम्पोर्टेंट हो बिल्कुल ही vvi. तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट प्रश्न को भी देख लेते हैं। और यहाँ पे पूछा गया था कि डाइक्रोमेट आयन की संरचना लिखें। ये भी दो नंबर के लिए प्रश्न पूछा गया था कि डाइक्रोमेट आयन की संरचना लिखें। तो यहाँ पे इस संरचना को देख सकते हैं कि यहाँ पे यही है डाइक्रोमेट आयन की संरचना, याद रखेगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रबल एवं दुर्बल वैद्युत अपघट्य क्या होता है। तो प्रबल वैद्युत अपघट्य में हम सर्वप्रथम देखेंगे कि वैसा वैद्युत अपघट्य जो सॉरी वैसा वैद्युत अपघट्य पदार्थ जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित हो, हो जाता है तो उसे ही प्रबल वैद्युत पदार्थ कहते हैं, यानी कि अपघट्य कहते हैं। जैसे N A C L, N A C L को हम लोग जानते हैं कि एन ए पर प्लस चार्ज होता है और सी एल पर माइनस चार्ज, तो ये पूर्णतः जलीय विलयन में पूर्णतः यह घुल जाता है। जैसे एन ए सी एल यानी कि नमक का साधारण सूत्र होता है, जब नमक, नमक को पानी में डालते हैं तो पूर्णतः घुल जाता है, हमको बुझा नहीं पाता है कि नमक कौन है और पानी कौन है, ठीक, पूर्णतः आयनित हो जाता है, तो उसे ही प्रबल वैद्युत पदार्थ कहते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न, सॉरी, इसी में है कि दुर्बल वैद्युत अपघट्य। तो दुर्बल वैद्युत अपघट्य में क्या होता है कि दुर्बल वैद्युत अपघट्य वह पदार्थ है जिसका जलीय विलयन पूर्णतः आयनित नहीं होता है। जैसे C S three C double O H, इसका I P S C नाम क्या हो जा-, होगा दोस्तों, तो मेथ एथ इथेनोइक एसिड हो जाएगा, इथेनोइक एसिड, और N H four O H है, तो ये पूर्णतः आयनित नहीं होगा, जिसे ही दुर्बल वैद्युत अपघट्य के नाम से जानेंगे। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा।
और यहाँ पे प्रश्न था कि ताक्षणिक वेग से आप क्या समझते हैं। काफ़ी vvi प्रश्न है दोस्तों कि ताक्षणिक वेग क्या होता है। तो किसी क्षण में अभिक्रिया का ताक्षणिक वेग उस क्षण का वक्र के बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा के ढाल के बराबर होता है, ताक्षणिक वेग कहलाता है। एक बार में भी आपको याद हो गया होगा लगभग 80% कि किसी क्षण में अभिक्रिया का ताक्षणिक वेग उस क्षण का वक्र के बिंदु पर खींचे गए स्पर्श रेखा के ढाल के बराबर होता है, ताक्षणिक वेग कहलाता है। उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर दोस्तों लग रही होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी होगी तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर अधिक से अधिक अपने दोस्तों में कीजिएगा। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।